नमस्ते दोस्तों आप देख रहे हैं बेश बिजनस अन्डी चैनल मैंनी तीन आप सभी का सवगत करता हूँ आज मैं आपको बताऊंगा जब भी आपको चिक्स आता है तो आप किन बातों पे धैन देखिए दोस्तों आज हमारा चिक्स आया हुआ है लेकिन शुरू के दो तीन ट्रे जो हमने देखे उनमें चिक्स कम था इसलिए हम पुरा चिक्स गिन के लिए रहे दोस्तों ये देखि chicks कम ना मिले कभी-कभी क्या होता है कि ये लोरी ड्रैवर बीच में ही chicks बेच डालते है और वो बेचा हुआ chicks सभी डब्मों में थोड़ा-thोड़ा कम कर देते है इसलिए हमें chicks लेते समय थोड़ी साउदा नहीं वरत नहीं है दोस्तों और चिक्स की quality चेक करें विगर चिक्स ना ले अगर चिक्स कम नहीं भरना है दोस्तों तो आप सिर्फ उनकी quality चेक करके ही डब्बे पल्टा सकते हैं देखे हमने सिर्फ quality चेक किये दोस्तों अभी हमने हमारा चिक्स चारो ब्लॉक में समान रूप से फैला दिया है दोस्तों अभी हम चार गंटों के लिए इन्हें गुल का पानी देंगे गुल का पानी इसलिए दोस्तों इनका ट्रेस कम करने के लिए और इनको ठकावट हुई है ये दूर से आते हैं इनका ट्रेस कम करने के लिए और इने एनर्जी देने के लिए हम गुल का पानी दे रहे हैं दोस्तों दो गंटे के बाद हम इने फिड देना शुरू कर देंगे दोस्तों और फिड हमें नीचे ही दालना है दोस्तों मैं आपको बता दू कि फिड हमें नीचे पेपर पे ही डालना है चीक्स आकर हमें दो गंटे पूरे हो चुके दोस्तों इसलिए हमने फिड देना शुरू कर दिया है आप देख सकते हैं कि हमने पेपर पे ही फिड दा रहा है एक भाई साप की कमेंड आई थी कि हम पेपर के नीचे लखली का या चावल का बुरामदा दाल सकते हैं तो दोस्तों हमारा नीचे कॉंक्रेट का फर्ष है करके हमने सिर्फ पेपर भी चाये हुआ है हम तीन दिन के बाद इस पर लखली का या फिर चावल का बुरामदा दाल सकते हैं और जो लोगे के पास नीचे कॉंग्रेट का फर्ष नहीं है जैसे कि हमारा दूसरा शेड ये देखें दोस्तों वीडियो में जो आपको रेट कलर दिख रहा है हमारे जो परदे है ये ज़रा ज्यादा रेट कलर के है डार्क रेट कलर के खरके थोड़ा सा रेड रेड़ी वीडियो में शोव रहा है कॉलिटी की तरफ धहनना दे दोस्तों जो आपको नॉलेज मिल रहा है उसके तरफ धहन दीजिए ये देखे या पर हमारा जो फर्ष है वो मट्टी का है दोस्तों इसलिए हमने इस पर लखली का बुरामदा बिचाये हुआ है और उसके उपर पेपर है और पेपर पर हम फीट दे रहे हैं आपको मैं बता दू कि आप नए फार्मर अगर हो अगर चिक्स डिंकर लेने जा रहे हो तो डिंकर ही इस प्राकार का आता है दोस्तों यही ले इसको उपर से स्टैन आता है दोस्तों इसे हम आसानी से कई भी उल्टा खड़ा कर सकते हैं दोस्तों हमारे का टेमप्रेजर थोड़ा ज्यादा है करके हमने अभी लाइट वगेड़ा कुछ भी शुरू नहीं किया है दोस्तों लेकिन रात को क्या करना है ब्रूडिंग कैसी की जाती है यह देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बाजू में दिया आने वाले वीडियो बुरूडिंग पर ही आने वाली है दोस्तों धन्यवाद